वोल बंदी के बाद मार्केट पे केस फ्लो विल्कुल कम हो गया और जब मार्केट पे कैसी नहीं है तो किसानों को कैस तहां से दे उन क्या शुरू है अभी छोटे क्रिसी एंतर में भी जी एस्टी जोड़ा जा रहा है जिससे किसानों को काफी महंगा पड़ रहा है एक प्रमुक समस्या लेबर की होती है मेरा एक सुझाओ है क्रिशी को मनरेगा से जोड़ दिया जाए और जैसे मनरेगा का अभी 221 रुपे रेट है और हम 300-300 रुपे लेबर को पेमेंट करते हैं उसके बाद भी हमें लेबर उपलब नहीं हो पाते हैं कुछ ऐसा किया जाए कि किसानों को मनरेगा से जोड़ के 220 रुपे के साशन दे और बाखी उपर की राशी हम किसान दे तो किसानों को भी 100-500 रुपे में लेबर मिल जाएंगे और मनरेगा का पेमेंट भी लेबर को हो जाएगा हम लोग पुराने पुष्टों से खेती करते आ रहे हैं मैं 1985 के हिसाब निकाला था तो उस टाइम धान का रेट करीब 2 रुपे था और डिजल का रेट सवा 2 रुपे था और उस टाइम यदि बाइंग केपिसिटिक किसान का दिखा जाए तो बहुत जादा था उस टाइम सो करना का मैनिफेस्टो बन रहा है इसमें हम किसानों के लिए कुछ बड़ा करना चाहते हैं कॉंग्रेस पाटी को नैशनल लेवल पे किसानों के लिए क्या करना चाहिए था ताकि हम किसान उसका निम्तन जो रासी है उसका तो हम पाज़ा है। नोट बंदी से क्या नुक्सान हुआ आप सबको किसी को फाइद हुआ नोट बंदी से किसी को नहीं हुआ है। खून के आशू रोए हैं, मामा की जाने का गम अलग, प्रीदी रिवाजों में पैसे का खर्च लग, बिल्कुल रोए हैं सर्थ। अभी छोटे क्रिसी एंतर में भी GST जोड़ा जा रहा है, जिससे किसानों को काफी महंगा पड़ रहा है, जो पहले सस्ता पड़ रहा था, भी 12% मतलब सेंट्रल और स्टेक्ट में लाके, तो अगर कुछ उसमें किया जाता तो सुविदा होती, और किसान तो मेरे ख्याल से 90% किसान जो है ना, वो नुकसान का ही धंदा है उसका, तो सिंग्देव जी मैनेफेस्टो कुमिटी पे हैं, इसलिए मैं इनको ऐसे डिसकर्शन में लाया था, हमारा इंटरनल डिसकर्शन चल रहा है, स्वामी नातन रिपोर्ट के बारे में भी हमारा डिसकर्शन चल रहा ह कुछी दिनों में हम दो तीन मतलब बड़े काम किसानों के लिए मैनेफेस्टो में डालने जा रहे हैं, मैं समझता हूँ कि आपको चारों और से गेरा जाता है, प्रिशर आप पर आता है, एक साल पहले मैंने भारत जोड़ो यात्रा की, कनिया कुमारी से हम कश्मीर तक चल हमारा कर्जम आप नहीं होता, बैंक के दरवाजे उनके लिए खुले होते हैं, हमारे बैंक के दरवाजे बंद होते हैं, अब आपने हमें बोला कि आपका ही पैसा आपको नहीं मिलता है, फटिलाइजर की बात, पेस्टिसाइज की बात, सब जानते हैं, मेरी सोच है कि किसा किसान देश की रीड की हर्दी है, किसान भोजन देता है और किसान के बिना ये देश चल नहीं है राहुल जी ने बहुत ही आराम से और सभी की बाते सुनी और सुजाव के बारे में कहा कि मैं जितना हथ सक्ट बन सकता है उसके उपर परयास करूगा बीजेपी इमोशनलेस है, उनको उनका भावना नहीं है, जैसे कॉंग्रेसी, राहुल जी में तो मैरे को लगता है करूना है प्यार है लोगों के पती दोनों में बिसिक डिफरेंस यह है कि कॉंग्रेस गरीबों के साथ हैं और वो उद्योगवतियों के साथ हैं क्रिसानों के साथ है वो अध्यक्रतियों के साथ है कोंग्रस जीज़ां के साथ है वो वयपारियों के साथ है टीन या चार बजट प्रेश हो चुके हैं और किसंधी को लेकर सरकार की कोई ने छिजा निदस निय केट उनकी ये सोच ही नहीं कि किसानों के उनके हग का पैसा दें चार-पांच सालों से हमने जो दबा करकर रखी थी आज एक मौका मिला कि सीधे हमने राश्टी नेतिरुत के सामने ये बात रखी है बिल्कुल मैं राहुल गांधी जी को इस चीज के लिए धन्यवाद भी देना चाहूँगा नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है यूस्ट्विट्व